Hello Friends, आज हम B.A. First Year का Second Paper पढ़ेंगे ग्रे विवस्था इसमें हमारा टॉपिक जो हम पिछली क्लास में पर रहे थी समय का विवस्थापन वही टॉपिक हमारा कन्कियु ही रहेगा इसमें हमारी आज की हैडिंग रहेगी समय विवस्थापन के साधन जो हैडिरी वाली हैडिंग हमने आपको कल भी करती शिक्राइब से बता दी थी इसमें हमारी जो पर्स्ट हैडिंग थी समय का महत्व अत्वा मूल इस हैडिंग है हमने आपको लिखवा दिया था आज हमारी इसमें सैकेंड हैडिंग रहेगी समय मानक टाइम नौर्म इसमें लिखेंगे गिरहेडी को उचित पिरबंध के लिए बिभिन किरियाओं से संबंधित बिभिन पिरकार के समय मानक बना लेने चाहिए समय मानक अर्थार वह समय जो एक किरिया को पूरा करने में लगता है जैसे कमरे की अच्छी तरह चारू में पांच मिनिट एक गंदे वस्तर पैंट कमीज धोने में तीन मिनिट लगते हैं इस तरह मानक से ग्रहेरी को ज्यात हो जाता है कि वह समय को ब्यर्थ नहीं गवा रही है यदि आवशक्ता से अधिक समय लग रहा है तो उसके काद करने का धंग सही नहीं है उसे कार करने के धंग को परिवर्थित करना चाहिए समय मानक से समय का अपव्यय रोका जा सकता है अता गिर्हे परबंद को चाहिए कि वह बिभिन कारेयों के समय मानक बना ले ताकि कम से कम समय में अधिक से अधिक कार संपन हो सके अब पेरग्राफ चेंज करके लिखेंगे समय मानक की तरहे अपकाश मानक भी होते हैं यानि कार्व करने के बाद गिर्हेली को कितने समय का अपकास लेना चाहिए विभिन स्थानों पर रहने वाली गिर्हेली का अपकास का धंग भी भिन भिन होता है यानि गाओ वा शहर उच इस्तर मध्यम इस्तर वा निम्न इस्तर की गिर्हेली के अपकास बिताने का तरीका भिन भिन होता है उधारर जो ग्रहेली उच इस्तर की होती है जो नौकरों से कार करवाती है वहे अपना अपकास का समय तीवी देखकर किताबें पढ़कर व्यतीत करेगी निम्निस्तर की ग्रहेली स्वयम सब घर का कार करने वाली लेट कर अपकास का समय व्यतीत करेगी इसी तरह एक घर में रहने वाली एक नौकरी करने वाली ग्रहेली के अपकास का धंधी भिन भिन होता है अब थाइड हैडिंग में इसमें लिखेंगे समय का संतूलन, balance of time इसमें लिखेंगे पितीक कार में समय का संतूलन रखना अती आवश्यक है समय का संतूलन मुख्य रूप से तीन बातों का करना चाहिए कार, विश्राम, एवं सयन तीनों में आट, आट, आट का अनूपार होना चाहिए कार में समय का संतूलन, इस्थापित करती समय ये अवश्य ध्यान रखना चाहिए कि जिन कार्यों में अधिक व्यक्तियों की आवश्यक्ता होती है उनको उस समय करना चाहिए जबकि परिवार के अधिकतर सदस्ते घर पर उपस्तित हो अर्थात वही समय कार करने के लिए सर्वोतम होता है जिस समय कार के करने में सहायता प्राग हो सकती है इसमें लिखेंगे परिवार की ग्रहेडी को दिन भर में निम्न लिखित पारिवारिक किरियाएं संपन करनी परती है इसमें फर्स्ट एडिन लिखेंगे परिवार के लिए भोजन की ववस्ता फूट प्रिप्रेशन इसमें लिखेंगे इसके अंतरगत भोजन बनाना परोसना तथा रसोई से समबंधित अन्यकार आते हैं सेकेंड हैडिन आर्थिक जिम्मेदारिया एकॉनोमिक कल रिस्पॉनसिबिलिटीज इसके अंतरगत पारिवारिक बजट बनाना पारिवारिक हिसाब किताब रखना भविस्त की आवश्ताओं के लिए बचत करना आदी आते हैं घर की सफाई इसमें लिखेंगे घर के विभिन कमरोग की सफाई एवं इनकी साज सज्जा संबंधि कार इसकी अंतरगत आते हैं फिफ्ट हैडिंग में सदस्यों की देखवाल केर ओफ मेंबर्स घर में सदस्यों की देखवाल उनके स्वास्त की देखवाल आदी कार इसके अंतरगत आते हैं फिफ्ट हेडिंग में लिखेंगे परिवार के बच्चों की देखवाल Care of Children परिवार के बच्चों के दैनिक, नित्य, कर्म करना जैसे नहलाना, बच्चों की देखवाल, स्कूल भेजना, आदी कार इसके अंतरगत आते हैं नेस्ट हेडिंग बश्तरों की देखवाल Care of Cloth, इसके अंतरगत कपड़े धोना, प्रेश करना, सिलना, मरम्मत, इसके आदी आते हैं नेस्ट हेडिंग रहेगी श्रिक जिन में दालिया, एजुकेसनल रिस्पॉंसिबिलिटीज इसमें परिवार के बच्चों की पढ़ाई, संबंधी, समस्याओं को दूर करना, गिरह कार को करवाना इत्यादी आते हैं फिर नेस्ट हेडिंग रहेगी सामाजिक एवं धार्मिक जिम्मेदारिया, सोसल एन विलीजियस रिस्पॉंसिबिलिटीज इसके अंतरकर गिरहेडी की सामाजिक, सांस्क्रतिक वा धार्मिक जिम्मेदारिया आती हैं फिर नेस्ट हेडिंग, निर्देशन, डायरेक्षन, बरिवार के सदस्यों वा नौकरों को सही घंचे काम करने के निर्देश देना इसके अंतरगत आते हैं नेस्टर रहेगी सहायता, हेल्प, ग्रहेडी घर की आर्थिक इस्तिती, सूद्रण करने में कार करके सहयोग देती है लास्ट रहेगी स्वयम की देखवाल, सेल्फ केर, ग्रहेडी का जो समय स्वयम के लिए वैतीत होता है जैसे विश्राम करना, स्वयमगी, बेखवाल करना